जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके चैनल में आपका स्वागत है और आपका दिल से धन्यवाद इतना प्यार और सपोर्ट हमारे इस चैनल को करने के लिए। आज इस वीडियो में हम चर्चा का विषय है कि ये तीन लक्षण होते हैं कि आप पर महादेव की कृपा कितनी है, कैसी है और क्या चीज़ें हैं। ये तीन स्वाभाविक लक्षण हर एक व्यक्ति में नहीं पाए जाते हैं। पहली और मुख्य बात ये समझ लें। तो आप इस वीडियो के माध्यम से जानें कि ये जो तीन लक्षण जो मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ ये आप में है या नहीं, और अगर नहीं है तो आप इन्हें अपने आप में डेवलप करें, इनको आप सही करें और बाबा भोलेनाथ की कृपा बहुत आसानी से पाएं। तो इस वीडियो में हम इसी विषय पर चर्चा करेंगे कि भोलेनाथ की कृपा होने के तीन लक्षण, मतलब बाबा भोलेनाथ की कृपा किन लोगों पर बहुत आसानी से और बहुत सरलता से हो जाती है। हम इस चर्चा को थोड़ा सा आगे बढ़ाएं और बात को और आगे ले जाएं, उससे पहले एक छोटा सा निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूं कि चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें। कमेंट्स में आप भोलेनाथ का कोई एक नाम जरूर लिखें, जैसे जय शिव शंभू, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। आपका जो मन हो वो भोलेनाथ का नाम कमेंट्स में जरूर लिखें। अगर आप अपनी कुंडली का एनालिसिस हमसे करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन के ऊपर नंबर चल ही रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। उसका फीस है, आप शुल्क देकर बात कर सकते हैं। अब आते हैं मुद्दे के ऊपर। हम बाबा भोलेनाथ की सेवा करते हैं, पूजा करते हैं, अर्चना करते हैं, सभी चीज़ें करती हैं, लेकिन सबसे पहला लक्षण है कि जो व्यक्ति आपके मुंह पर है, सामने है, वही अंदर से है। देखिए, बाबा भोलेनाथ, जो व्यक्ति भोले होते हैं, बहुत सरल और सहज होते हैं, जिनके मन में कोई छल और कपट नहीं होता है, उनके काम हमेशा बनते हैं। बेशक उन्हें दुनिया ठगती जरूर है, लेकिन जो जो उन्हें ठगता है वो कभी जीवन भर खुश नहीं रह पाता है, क्योंकि भोले और भाले, तो भोला इंसान जो होता है वो मन में जो उसके मन में जो चीज़ें होती है वही ज़ुबान पर होती है और वही सच के साथ वो जीता है। वो अपने सच को स्वीकार करता है और उस आनंद में जीता है। तो ये सबसे बड़ा लक्षण है आपका भोलापन। अब भोलापन कोई बनावटी चीज़ नहीं है, इसे बनावटी तौर पर कोई व्यक्ति नहीं कर सकते हैं। ये तो हमारे नैसर्गिक स्वभाव है। जैसे प्रकृति का भोलापन है कि जैसे ही बारिश का मौसम आता है तो वो स्वतः ही उसकी बारिश हो जाती है। तो जो भी भाव होता है उसे वो रोकता नहीं है। जो सच होता है, जो उसके मन में है किसी के बारे में, उसे वो सच कह देता है। वो भोलापन जिन पर होता है उन पर बेशक शिव जी की कृपा होती है। दूसरा होता है जो महिलाओं का सम्मान बहुत करते हैं।
इसमें महिलाएं भी शामिल है। और मैं हमेशा कहता हूँ कि उस घर में लक्ष्मी और बाबा भोलेनाथ की कृपा, माँ पार्वती की कृपा, मतलब देवी देवताओं की कृपा हमेशा बरसती रहती है जो लोग महिलाओं का सम्मान करते हैं। ऐसा नहीं कि मुंह पर कुछ और, जुबान पर कुछ और, और ये सब चीज़ें। दिल से सम्मान, हृदय से सम्मान ही सबसे बड़ी बात है और इसी से भोलेनाथ की कृपा होती है। तीसरे वो लोग जो लोग अपने माता पिता के प्रति पूर्ण श्रद्धावान और पूर्ण आस्थावान के साथ अपने माता पिता के प्रति पूर्ण जिम्मेदारी निभाते हैं, चाहे जिस भी हालात में हो, उन पर बाबा भोलेनाथ की कृपा हमेशा रहती है। इसीलिए तो कहते हैं कि शंकर पार्वती शिव का रूप है।